स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में। आप में से 75% लोग हमारी वीडियो को देखते पर चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दो और जल्दी से जल्दी हमारे 5000 सब्सक्राइबर पूरे करवा दो। तो लास्ट पार्ट के एंड में हमने देखा था कि वू गैंग और उसके साथी उस होलीनेस के बारे में पता करने के लिए चले जाते हैं। यहाँ पैंग प्रिंस को बताता है कि हमने बहुत सारे लोगों के अंदर एग ऑफ इमोर्टलिटी को इम्प्लांट कर दिया है, पर हमें और भी लोगों के अंदर एग ऑफ इमोर्टलिटी को इम्प्लांट कराना है और होलीनेस की जरूरतों को पूरा करना है। प्रिंस कहता है कि तुम चिंता मत करो, मैं अपने प्रिंस के ओहदे का यूज करके और भी लोगों के अंदर एग ऑफ इमोर्टलिटी को इम्प्लांट कराऊंगा। पैंग बोलता है कि होलीनेस के मिशन को पूरा होने में बस आधा महीना ही बचा है और ये किस मिशन के बारे में बात कर रही है हमें आगे के एपिसोड में पता चल ही जाएगा। इसके बाद पैंग प्रिंस से बोलता है कि फैंगडू सिटी में कुछ अजीब लोगों का एक ग्रुप आया है। तो प्रिंस बोलता है कि क्या वो लोग हेवन से आए हुए गॉड है? तो पैंग प्रिंस को मना करता है और बोलता है कि उनके ग्रुप में एक नेजा नाम का छोटा सा लड़का भी है और उनके ग्रुप के लीडर का नाम वू गैंग है और वो लोग एग ऑफ इमोर्टलिटी के बारे में पता कर रहे हैं। वू गैंग का नाम सुनते ही प्रिंस चौंक जाता है। तो पैंग ये देखकर प्रिंस से पूछता है कि क्या आप वू गैंग को जानते हो? इसके बाद प्रिंस कहता है कि मुझे उम्मीद नहीं थी कि वू गैंग यहाँ आएगा, पर वो यहाँ आ ही गया है तो मैं उसका स्वागत जरूर करूंगा। पर उसकी हरकतों से ऐसा लग रहा था कि वू गैंग उसका जानी दुश्मन है। फिर व्यू चेंज होता है और हम नेजा को देखते हैं। वो यहाँ के लोगों के ऊपर नजर रखे हुए था और कहता है कि क्या इस सिटी के लोग पागल है जो इतनी रात को भी काम कर रहे हैं। पर तभी उसके ऊपर कोई जानवर अटैक कर देता है, लेकिन हम देखते हैं कि वो टाइगर तो नेजा का ही टाइगर है जो नेजा को प्यार से चाटने लगता है। नेजा कहता है कि तुम बड़े हट्टे कट्टे होते जा रहे हो, लगता है कि उस स्टोन लेडी ने तुम्हारी अच्छी खासी खातिरदारी करी है। तभी यहाँ पर एक कमल का फूल प्रकट होने लगता है जो कि पत्थर का था और उसके ऊपर एक लेडी होती है और वो भी पत्थर की थी। और नेजा भी अभी इसी स्टोन लेडी के बारे में बातें कर रहा था। इस लेडी का नाम सीजी है। नेजा बोलता है कि हम बहुत समय से नहीं मिले हैं, मुझे लगा कि तुम मुझे भूल गई होगी। तो सीजी कहती है कि नेजा मैं हर समय तुम्हें नहीं ढूंढ सकती हूँ और ना ही हर वक्त तुम्हारी सुरक्षा कर सकती हूँ, इसलिए तुम्हें अपना ख्याल खुद ही रखना होगा। फिर हमें एक फ्लैशबैक दिखाया जाता है। नेजा समुद्र में गिर गया था और सीजी ने ही नेजा और उसके टाइगर की जान बचाई थी और सीजी ने नेजा को की रिफाइनिंग पावर का यूज करना सिखाया था। अब व्यू दोबारा प्रेजेंट में शिफ्ट होता है। सीजी बोलती है कि मैंने पिछली बार तुम्हें जो सिखाया था क्या तुम उसकी प्रैक्टिस कर रहे हो? नेजा कहता है कि मैं की रिफाइनिंग पावर की प्रैक्टिस कर रहा हूँ और पुराने गॉड जिंगतियान के साथ लड़ाई में मैंने अपनी पावर का छोटा सा नमूना दिखाकर ब्रदर वू गैंग को हैरान कर दिया था। जिस पर सीजी बोलती है कि नेजा तुम्हें याद रखना है कि तुम बस अपनी पावर का 10% ही दूसरों को दिखा सकते हो। नेजा कहता है कि मुझे सब याद है जो भी आपने मुझसे कहा था।
इनकी बातों से ऐसा लगता है कि अब नेजा बहुत ताकतवर हो गया है और सीजी नेजा की पावर को छिपाना चाहती है, पर वो ऐसा क्यों कर रही है ये हमें अभी नहीं बताया गया है। इसके बाद नेजा पूछता है कि आप यहाँ किस काम के लिए आई है, तो सीजी बोलती है कि तुम बहुत बड़ी मुसीबत में फंस गए हो, फैंगडू सिटी लोगों को निगल जाता है, एक बार जो यहाँ आता है वो कभी भी दोबारा यहाँ से वापस नहीं जा पाता है। पर तभी यहाँ पर कोई आने लगता है तो सीजी बोलती है कि इस तरफ कोई आ रहा है, मुझे जाना होगा। पर वो जाते जाते नेजा से बोलती है कि अपने दोस्तों से कहो कि वो जल्दी से जल्दी इस सिटी को छोड़कर यहाँ से चले जाए। नेजा बोलता है कि मुझे जल्दी से जाकर ब्रदर वुगैंग को सब बताना होगा और वो यहाँ से जाने लगता है। फिर वो दोबारा रुक जाता है और कहता है कि पहले मुझे इन लोगों के बारे में इन्वेस्टिगेशन करनी चाहिए, इसके बाद मैं ब्रदर वुगैंग को बताऊंगा। फिर व्यू चेंज होता है और हम जियांगसान को देखते हैं। एक बंदा उसे बोलता है कि मैंने सुना है कि डार्क वंश के लोग बहुत बहादुर होते हैं। वो बंदा जियांगसान से पूछता है कि तुम इन लोगों के बारे में क्या जानते हो। हम देखते हैं कि जियांगसान के हाथ में वुगैंग और उसके दोस्तों की तस्वीर होती है। हम यहाँ पर दो बंदे को देखते हैं, पर यहाँ पर फाइव चेयर होती है, यानी कि इनके कुछ साथी यहाँ पर नहीं है। जियांगसान बोलता है कि इनके लीडर वुगैंग को मैं जानता हूँ और वो लोग इतने भी ज्यादा ताकतवर नहीं है। जिस पर वो बंदा बोलता है कि हमें अपने दुश्मनों को कभी भी कम नहीं समझना चाहिए, वो लोग यहाँ तक पहुँचे हैं तो वो लोग कोई मामूली लोग नहीं हो सकते हैं। हम देखते हैं कि उस बंदे की थर्ड आई भी होती है और वो दिखने में बहुत पावरफुल लग रहा था, पर इन लोगों का चेहरा हमें पूरी तरह से नहीं दिखाया गया है। फिर व्यू चेंज होता है और हम नेजा को देखते हैं। वो अभी भी उन लोगों का पीछा कर रहा था। साथ ही साथ वो कहता है कि ये लोग क्या पूरे पागल है जो आधी रात को सोने के बजाय ऐसे घूम रहे हैं। और फिर कहता है कि इन लोगों के पास कोई हथियार नहीं है तो मुझे इनसे डरने की जरूरत नहीं है, मैं इन लोगों से डायरेक्ट जाकर पूछ लेता हूँ कि ये लोग कहाँ जा रहे हैं और उन्हें बुलाने लगता है। पर तभी यहाँ पर वो गैंग आता है और उसे उठाकर साइड में ले जाता है और उसे चुपचाप उन पर नजर रखने को बोलता है। तभी वो देखते हैं कि वहाँ पर एक बंदा जिसके अंदर एग ऑफ इमोर्टलिटी को इम्प्लांट किया गया था, वो बंदा बस देखते ही देखते कुछ ही देर में पेड़ में बदल जाता है और उसमें फल भी लग जाते हैं, जिसे देखकर नेजा को याद आता है कि कुछ देर पहले उसने बहुत सारे फ्रूट खाए थे, यानी कि वो सारे फ्रूट इंसानी पेड़ के फल थे। तो ये देखकर उसके पैरों तले जमीन खिसक जाती है और फिर दोनों वापस होटल में पहुंच जाते हैं। नेजा को ह्यूमन फ्रूट के बारे में सोचकर उल्टी आने लगती है। वुगैंग कहता है क्या तुम्हें होलीनेस के बारे में कुछ पता चला? तो कीवू बोलते हैं कि हमें उस होलीनेस के बारे में कुछ भी पता नहीं चला, पर उस एग ऑफ इमोर्टलिटी की वजह से इस सिटी की कंडीशन खराब होती जा रही है। तभी नेजा बोलता है कि ये बहुत ज्यादा डिस्कस्टिंग है कि मैंने ह्यूमन फ्रूट को खाया। तो कीवू पूछती है कि ये किस ह्यूमन फ्रूट के बारे में बातें कर रहा है? तो वो गैंग उन्हें बताता है कि वो एग ऑफ इमोर्टलिटी इंसानों को एक पेड़ में बदल देता है और ये सारे फ्रूट उसी पेड़ के हैं और इस फ्रूट के अंदर मुझे फैंटम आइलैंड की की एनर्जी महसूस होती है। फिर कीवू बोलती है कि इस सिटी में बहुत सारे लोगों ने एग ऑफ इमोर्टलिटी को लिया है, इसका मतलब क्या वो सभी लोग पेड़ में बदल जाएंगे। तो वुगैंग बोलता है कि आखिर वो लोग क्या करना चाहते हैं, जिस पर नेजा बोलता है कि वो लोग इंसानों की खेती कर रहे हैं ताकि वो अपने खाने की जरूरतों को पूरा कर सके। तो वुगैंग बोलता है कि नेजा तुम इतने समझदार कब से हो गए, और उसके सर में एक टपली मारने लगता है। तभी उसे वो दृश्य याद आता है जो उसने स्मृति समुद्र की यादों में देखा था कि कैसे मैजिक आइसलैंड पूरी तरह से नथिंगनेस की वजह से तबाह हो चुका था। अब वो बोलता है कि मैंने सुना था कि जुहू कंट्री के किंग बहुत समझदार है, पर यहाँ तो कुछ और ही दिखाई देता है। वो उस होलीनेस के बारे में इतने अंधविश्वासी कैसे हो सकते हैं। शिवांग बताता है कि फेंगडू सिटी को चलाने वाले किंग नहीं बल्कि उनका बेटा प्रिंस है। और इसी के साथ ये पार्ट यहीं पर एंड हो जाता है। और मैंने एक और न्यू सीरीज को स्टार्ट किया है, तो प्लीज उसे भी एक बार चेकआउट जरूर कर लेना।